आज मैं आपके लिए काबुली चने से एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ कि आप सभी को बहुत पसंद आने वाली है। और बच्चों को तो आप अगर देखेंगे ना तो बच्चों के लिए तो ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार है। क्यों बच्चे पैकेट की चीज़ खाते हैं, बाज़ार से लेके आते हैं, चिप्स हुए, नमकीन हुए, तो वो बहुत ही हानिकारक होती है, वो पैकेट में रहती है। तो ये आज मैं बहुत ही चटपटा सा स्पाइसी सा बनाऊँगी, तो चलिए देख लेते हैं।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Renu the kitchen channel पे। तो दोस्तों, अगर आप सभी को मेरी रेसिपियाँ अच्छी लगती हों तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हम।
तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने काबुली चने बॉईल करने रख दिए हैं, कुकर में चढ़ा दिए हैं हमने। अब यहाँ पे हमने काबुली चने बॉईल कर लिए हैं और प्लेट में निकाल लिए हैं और अच्छे से ठंडा कर लिया है। इस रेसिपी के लिए हमें काबुली चनों को अच्छे से ठंडा कर लेना है। और दूसरी टिप ये है कि चनों को हमें ओवर कुक नहीं करना। ये देखिए, मैं इसको हाथों से मसील रही हूँ ना, तो ये हल्के से टाइट है, मतलब मतलब कच्चे नहीं, हल्के से टाइट, आप समझ सकते हैं, ओवर कुक नहीं होने चाहिए ये चनों को। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से, दूसरा टिप इसका ये है, इस तरीके से इन चनों को बॉईल करना है। और फिर अब इसमें हमें क्या करना है, इन चनों में हम डालेंगे नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग हल्का सा नमक डालेंगे, क्यों बॉईल करते समय भी मैंने थोड़ा सा इसमें नमक डाला था। और थोड़ी सी इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, चारों तरफ अच्छे से इसमें स्प्रिंकल कर लेंगे। और फिर इसके बाद हमें इस पर ऐड करूँगी, ये है पाव भाजी मसाला, एक चम्मच पाव भाजी मसाला डाला है मैंने इसमें। और फिर इसमें मैं ऐड करूँगी बारीक कटा हुआ हरा धनिया। फिर इसके बाद हम डालेंगे अमचूर की खटाई, जो नॉर्मली हमारे घर पे रहती है। और फिर इसके बाद मैं इसमें डालूँगी कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच इसमें मैं कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी। और डालने के बाद इसको हम हाथों से पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्यों ये काबुली चने हैं तो इसमें भी थोड़ा बहुत पानी है, ठंडा हो जाएगा ना तो भी इसमें पानी रहता है, तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ज़रूरत पड़ेगी तो कॉर्नफ्लोर ऊपर से और डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो गारंटी देती हूँ मैं आपको, आप इसको बढ़िया से बना के स्टोर करके रखिए तो बच्चे पैकेट की चीज़ भूल जाएंगे, चिप्स भूल जाएंगे। तो दोबारा से मैंने इसमें कॉर्नफ्लोर डाल के अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है हाथों से। अब ये मैं क्या डाल रही हूँ, गार्लिक। गार्लिक को मैंने अच्छे से रफली पीस लिया था। इससे क्या होगा, अच्छे से रफली पीस लेंगे ना तो ये चनों में, हमारे काबुली चनों में ये जो रेसिपी बना रहे हैं ना, इसमें अच्छे से कोटिंग हो जाएगी, अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा इसमें गार्लिक का। कभी कभार हम चिप्स खाते हैं या पैकेट की चीज़ें खाते हैं ना, तो उसमें गार्लिक का बड़ा बढ़िया टेस्ट आता है, तो हमें बहुत ही पसंद आता है। अब यहाँ मैंने रख ली है कढ़ाई। कढ़ाई अच्छा अच्छी गर्म हो जाएगी, तेल अच्छा गर्म हो जाएगा, तब इसमें हम डालेंगे अपने काबुली चने जो हमने अपने बना के रेडी कर लिए थे। अब आप इनको क्या है, बरसात का सीज़न भी आ गया है, तो चाय के साथ इसको आप स्टोर करके बना के रख सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। क्यों बरसात के सीज़न में बढ़िया पानी बरसता है और चाय के संग कुछ ना कुछ हमें लगता ही है कि कुछ मिल जाए चाय के संग बढ़िया सा। तो आप इसको स्टोर करके बढ़िया सा कंटेनर में भर के रख सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं चाय के संग। अपने बरसात का भी सीज़न है, बढ़िया सी अच्छी अच्छी चीज़ें बनाइए और खाइए। तो इसको अच्छे से हम चलाते रहेंगे लगातार और अच्छे से इसको फ्राई करेंगे। ये जब तक कि क्रिस्पी नहीं हो जाते ना तब तक कि इनको हम अच्छे से फ्राई करते रहेंगे। तो इसका कलर भी ये देखिए चेंज हो रहा है ये चनों का, और बहुत ही टेस्टी लगेगी। बाज़ार से आप ये पैकेट की बच्चों को खिलाते हैं, इस तरीके से बनाइए। इसमें जो मैंने मसाले ऐड करे हैं ना, आप अगर इस तरीके से इसमें डालेंगे तो ऊपर से कोई एक्स्ट्रा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही टेस्टी बनेगा। बस एक अगर बाइट, अगर आप एक चना भी इसमें मुंह में डालेंगे ना तो आपका मुंह बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, मस्त हो जाएगा। तो यहाँ पे दूसरा जो हमने दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं, कढ़ाई में हमने डाल दिया है और इसी तरीके से इनको भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको भी मैंने निकाल लिया है, इसको निकाल लेते हैं। तो इसमें निकाल लेते हैं, इससे क्या होगा, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो भी निकल जाएगा इसमें। तो अच्छे से ये देखिए, इसकी आवाज़ सुनिए आप, इसकी आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा ये कितने क्रिस्पी हैं। और ये देखिए, ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं और कितने लाजवाब बने हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसे करारे करारे मुंह में डालते ही कड़कड़ बोलेंगे आपके। और बिल्कुल बाज़ार में भी अगर आप लेने जाएंगे ना तो थोड़े से मिलेंगे, और यहाँ घर पे हम बहुत सारे बना के रेडी कर लेते हैं। फिर देर किस बात की, बनाइए चाय, बरसात का सीज़न है ही, और इन्जॉय कीजिए। धन्यवाद, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.